आज के इस वीडियो में हम काफ़ी कुछ जान रहे होंगे heritage institute of technology Kolkata के ऊपर। देखो ये कॉलेज जो है ना अर्बन इलाके में ही है और काफ़ी बड़ा कैंपस है, ठीक है। हॉस्टल इसी के अंदर है। जैसे इससे पहले जो वीडियो आ रहा आया था I am के ऊपर, तो वो हॉस्टल छोटा था, ठीक है, और उसमें मतलब हॉस्टल छोटा नहीं था, कैंपस छोटा था, तो हॉस्टल बाहर था, ठीक है। बट यहाँ पे क्या है, हॉस्टल कैंपस के अंदर ही है और काफ़ी शानदार है, ठीक है। मतलब मस्त फील आएगा यहाँ पे, ठीक है। एक कैंपस लाइफ जो होता है ना, हॉस्टल लाइफ, वो यहाँ आप बहुत मस्त इंजॉय कर पा रहे होगे, ठीक है। बात कर लेते हैं आगे, इंस्टीट्यूट और पैकेज भी काफ़ी अच्छा है। हाँ, I am से थोड़ा नीचे है, ठीक है, प्लेसमेंट में I am से लो है, बट कैंपस लाइफ काफ़ी मस्त, ठीक है। बात करते हैं आगे, इसे एच I T Kolkata के नाम से भी जाना जाता है। इंस्टीट्यूट प्राइवेट है, दो हज़ार एक में एस्टेब्लिश्ड हुआ था, कोलकाता में लोकेटेड है। सियालदा से सियालदा से दस किलोमीटर के डिस्टेंस पे है, हावड़ा से अठारह किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। यहाँ पे हॉस्टल फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, फुटबॉल गेम और ए टी एम फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल है। चूँकि देखो को, कोई भी कंपनी होती है ना, वो क्या देखती है, मेरे को वो बताओ। प्लेसमेंट की अब हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो देखो कोई भी कंपनी है वो देखती है कि जैसे आपको एक बात बताओ, आपको क्यों लगी कंपनी, आपको देखेगी कि आपको क्या क्या आता है, है ना। आप किस किस आप बीटेक किए हो, अच्छा बीटेक किए हो। ऐसे ही यहाँ कॉलेज देखती है कि कॉलेज किस किस चीज़ से एग्रीगेट है। तो यहाँ एन एफ मकाउट से एफिलिएट है, ए आई सी टी अप्रूव्ड है, ठीक है, और एन I F ranking में रैंक्ड है। तो इस वजह से इसका पैकेज काफ़ी अच्छा देखने को आपको मिल रहा होगा। बात करते हैं एडमिशन की, तो तीन तरीके से यहाँ मेंशन है, बट चौथा तरीका मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। देखो डब्ल्यू बी जे ई से eighty percent, ten percent jee main से और मैनेजमेंट कोटा से टेन परसेंट, बट बचे हुए अब इनमें भी हो सकता है मैनेजमेंट कोटा में सारा सीट फुल ना हुआ हो, तो क्या होता है, तो वो नीचे के जो ब्रांचेज होते हैं सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल वगैरह, तो उनमें डायरेक्ट भी हो जाता है। जैसे अगर किसी का रैंक जो है मान लो दस हज़ार या पंद्रह हज़ार के आसपास है, ठीक है, या बीस हज़ार के आसपास है, वो काउंसलिंग नहीं कर पाया, ठीक है, तो वो डायरेक्ट भी जा कर के कॉलेज में अगर सीट होगा तो एडमिशन करवा सकता है, ठीक है। तो ऐसे भी एडमिशन हो सकता है अगर सीट हुआ तो। और ये मकाउट से एफिलिएट है। यहाँ पे अगर हम कोर्सेज की बात करें तो स्पेशलाइजेशन कंप्यूटर साइंस में चार स्पेशलाइजेशन आपको देखने को मिल जाता है, जैसे ए I am L हो गया, डेटा साइंस हो गया, ठीक है, उसके बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, ठीक है, ये तो ए I am L ही हो गया, और बिजनेस सिस्टम और कोर कंप्यूटर तो है ही, ठीक है। तो इसमें से चूज़ किसको करे भैया, तो देखो कंप्यूटर साइंस के बाद तुम ए I am L को ही चूज़ करना, ठीक है, then I T choose कर सकते हो, या I T को पहले भी तुम चूज़ कर सकते हो, ठीक है, क्लियर है, ए I am L से पहले। अब हम सीट मैट्रिक्स की अगर हम बात करें तो मैं सीट मैट्रिक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, उसके लिए बेफिक्र रहो, सीट मैट्रिक्स दे दिया जाएगा, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दिया जाएगा, और कट ऑफ दोनों लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, जेई मेंस का, डब्ल्यू बी जे ई का, आ, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। फिलहाल के लिए हम डब्ल्यू बी जे ई का देख रहे हैं चूँकि हमें थोड़ा जल्दी करना होगा, ठीक है।
क्योंकि वो आप देख सकते हो, है ना, जिस भी जिस भी आप परफॉर्मेंस है, मतलब ज़्यादातर तो चूँकि डब्ल्यू बी जे ई से है इसलिए हम डब्ल्यू बी जे ई को आगे लेकर के चल रहे हैं, ठीक है। दोनों का लिंक आपको दे दिया जाएगा, वैसे बेफिक्र रहें, डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक करना हर एक कोई, ठीक है, ओके। अभी हम देखो यहाँ पे जैसे मैं बोल रहा था कंप्यूटर साइंस है, चार पाँच हज़ार पे पाँच हज़ार के अंदर आएगा तो क्लोज है। उसके बाद ए I am L, then आप डेटा साइंस में चूज़ करना, ठीक है, जैसे मैं बोला था वैसे ही रैंक वाइज भी आप देख सकते हो, ठीक है। और I T और ए I am L दोनों में थोड़ा सा होता है, बट फिर भी मैं बोलूँगा चूँकि हल्दी सॉरी हेरिटेज है तो ए I am L को प्रेफरेंस देना, ठीक है, चूँकि अच्छा हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। ए I am L जैसे कंप्यूटर साइंस होगा ना उसी के साथ पढ़ाया जाता है, ठीक है, मतलब समझ लो कि कैसे मैं बताऊँ कि जैसे आ, दोनों साथ ही पढ़ाया जाता है, मतलब एक साथ लिया ले करके चला जाता है, ठीक है, कॉलेजेस में, क्लियर है। अभी देखो यहाँ पे इंस्टीट्यूट फ़ी की अगर हम बात करें तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास, मतलब पर सेमेस्टर समझ लो फिफ्टी थाउजेंड लगेगा, और एडमिशन टाइम में आपको सेवेंटी टू नहीं सेवेंटी फाइव के आसपास लगेगा, ठीक है, मतलब पचास हज़ार पर सेमेस्टर और टू फर्स्ट टाइम एडमिशन में पचहत्तर हज़ार, ठीक है, क्लियर है शॉर्ट फॉर्म में। और हॉस्टल हॉस्टल जो है चार्ज यहाँ पे आपको दिया गया है, क्लियर है, ठीक है। अभी प्लेसमेंट की हम बात कर लेते हैं, प्लेसमेंट देख लेते हैं ना, यहाँ से भी मैं प्लेसमेंट देखना चाहूँगा। सो प्लेसमेंट अगर हम देखें तो अभी तक का चौवालीस हज़ार का रहा है, और अभी दो हज़ार बाईस में यहाँ पे बयालीस एल पी ए गया है जो कि गूगल के द्वारा दिया गया था, और गूगल, अमेजॉन, टाटा जैसी कंपनीज यहाँ आपको देखने को मिल जाती है। और भी कंपनीज के नाम दिए गए हैं जो कि मैं आपको शो भी कुछ करना चाहूँगा, जैसे टी सी एस, विप्रो, इन्फोसिस, ये सब कंपनीज तो बगल में ही है यारों। और एवरेज सी टी सी यहाँ पे फोर और फोर पॉइंट टू के आसपास रहता है, ठीक है, फोर पॉइंट फाइव भी आप मान सकते हो, ठीक है, क्लियर है। मीडियन सी टी सी यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन फाइव दिया गया है, ठीक है, मीडियन और एवरेज डिफरेंस है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और सब्सक्राइब करके रखो यारों, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.